इस महेने की 25 तारिक से यानि की 25 मार्च से गिल्ली में एक बहुत थी क्रांतिकारी योजना चालू होने जा रही थी मुख्यमंत्री घरघर राशन योजना जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सरकार गरीबों को राशन देती है, सस्ता राशन देती है अभी तक लोगों को राशन की दुकानों के जरी राशन मिलता था लोगों को राशन लेने में तकलीफें होती थी तरह तरह की लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ता था राशन की दुकानों को पूरा महीना खुलना होता है कई सारी राशन की दुकाने दो तीन दिन खुलती हैं महीने में लोगों को राशन मिलने मिलता नहीं है कई दुकाने जो राशन देती है वो उसमें मिलावट करती है जादा पैसे लिए जाते हैं तरह तरह की परेशानिया लोगों को होती है तो दिल्ली सरकार ने काफी लोगों से चर्चा करने के बाद कुछ वर्ष पहले ये समधान निकाला कि अगर हम सीधे बोरी में पैक करके जितनी गेहूं बनती है उतना आटा और जितना चावल बनता है वो अगर बोरी में पैक करके उतना हरेक आदमी के घर भिजवा दें जितना उसका बनता है तो लोगों को लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा वो सारी जो भी राशन के समस्या है वो दूर हो जाएंगी उस मकसद से मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना लाई गई थी पच्चिस तारिक से इसको लागू होना था कल दोपहर में केंदर सरकार से हमारे पास एक चिठी आई है कि ये राशन योजना आप लागू नहीं कर सकते क्यों नहीं लागू कर सकते थोड़ा सा हमें धक्का लगा वो चिठी क्योंकि पांच दिन पहले लागू होने केंदर सरकार ने इसको बंद किया क्यों नहीं लागू कर सकते तो उस चिठी में ये लिखा हुआ है कि इसका नाम मुख्यमंत्री घरघर राशन योजना नहीं रखा जा सकता उनको शायद मुख्यमंत्री शब्द से आपती है हम ये कोई अपना नाम करने के लिए नहीं कर रहे हम ये योजना कोई अपना नाम चमकाने के लिए नहीं कर रहे हम ये कोई क्रेडिट के लिए नहीं कर रहे हम ये कोई क्रेडिट के लिए नहीं कर रहे हम ये कोई क्रेडिट के लिए नहीं कर रहे हम ये कोई क्रेडिट के लि कर रही क्रेडिट सारा उनका काम सारा हमारा जिम्मेदारी सारी हमारी हम इसी इसी प्रिंसिपल पर काम करते हैं तो आज सुबह मैंने अफसरों के साथ मीटिंग करी और मैंने उनको कहा कि इस योजना का नाम हटा दो इस योजना का नाम अब इस योजना इसका कोई नाम नहीं यह कोई योजना नहीं है इसका कोई नाम नहीं है जैसे पहले केंदर सरकार से राशन आता था वो दुकानों के जरिये बढ़ता था अब ये राशन जो है घर घर पहुंचाया जाएगा हमें कोई नाम के अंदर नहीं पढ़ना कोई क्रेडिट के चेकर में नहीं पढ़ना बाद अब केंदर सरकार का जो भी आपतियां थी वो आपतियां दूर हो गई होंगी और केंदर सरकार अब इसको आगे लागू करना हमें एलाओ करेगी मेरे लिए राशन माफिया को दूर करनके गरीबों तक राशन पहुँचाना व्यक्ति गत्स तरके उपर मेरे लिए बहुत जरूरी है मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है एहमियत रखता है आज से 22 साल पहले राशन माफिया के साथ मेरा संगर्श शुरू हुआ था पहले मैं इंकम टैक्स में नौकरी किया करता था उसके बाद नौकरी से छुक्टी लेके और फिर बाद में मैंने नौकरी भी छोड़ दी मैंने दिल्ली की गरीब बस्तियों दिल्ली के गरीबों के साथ मैंने काम करना चालो किया जुगी बस्तियों के अंदर काम करना चालो किया दिल्ली में नंदनगरी, सुंदरनगरी, सीमापुरी के जुग्यों के अंदर काम करना चालो किया वहां जब उनकी जुगियों के अंदर जब काम करना चालू किया तो पता चला कि लोगों को राशन देने में काफी तकलीफे होती हैं उन्हीं दुनों में सूचना का अधिकार कानून आया था सूचना का अधिकार कानून इस्तेमाल करके जब हमने सरकारी रेकॉर्ड निकल वाए तो पता चला कि लोगों के जूटे दसकत करके लोगों के जूटे अंगोटे के निशान लगाके लोगों के नाम पे किस तरह से राशन चोरी किया जा रहा था बहुत बड़े स्तर के उपर लोगों को राशन मिलता नहीं था और लोगों का राशन चोरी हो रहा था उसके खिलाफ हम लोगों ने आवाज उठाई हमने विवस्था परिवर्तन के खिलाफ आवाज उठाई हमने गरीबों को राशन दिलवाने के लिए काफी संघर्श किया हमारे कई कारेकरताओं पर उन दिनों में और गरीब लोगों के उपर राशन माफिया ने अटैक भी किया, हमले भी किये लेकिन नतीजे बहुत अच्छे, नतीजे कुछ खास नहीं निकले, हम व्यवस्था परिवर्ता नहीं कर पाए किसमत से, उपर वाले की दया से, लोगों के प्यार और महबत से, कभी हमने सोचा नहीं था लेकिन ऐसा हुआ कि दिल्ली में हमारी सरकार बन गई और अब हमारे पास निरने लेने का अधिकार आ गया तो पिछले तीन-चार साल से, मैं व्यक्तिगत इस पूरे स्कीम के उपर लगा हुआ हूँ कि किस तरह से, राशन, गरीबों तक, साफ सुथरा राशन, अच्छा राशन, इमानदारी से पहुँचे और तब हमने इस योजना को, घर-घर राशन पहुचाने की योजना को तीन-चार साल पहले शुरू किया था पिछले तीन-चार साल में काफी तकलीफें आई, काफी अडचने आई, ये बहुती करांतिकारी योजना है हुझे जाहिर तर पे, जो माफिया है, वो बहुत स्ट्रॉंग माफिया है, वो बहुत ताकतवर माफिया है उसके बड़े लिंक्स हैं, चारो तरफ उसके नेटवर्क है, वो पहुतनी असानी से करने नहीं देगा पिछले तीन-चार साल से मैं मशक्कत कर रहा हूं इस माफिया से लड़ने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं इस योजना को लागू कराने की अब जब कि हमारा बीस-बाइस साल पुराना सपना पूरा होने जा रहा था कि हम एक्चली लोगों के घर-घर तक राशन पहुचाने में सफल हो रहे थे तो कल जब ये अड़चन आई तो थोड़ा सा दिल बैठ गया लेकिन हम किसी भी तरह की अड़चन नहीं आने देंगे केंदर सरकार की जितनी शर्ते हैं हम सारी शर्ते मानेंगे केंदर सरकार जो कहेगी हम वो करेंगे हमारा मकसद केवल और केवल जनता तक इमानदारी से साफ सुथरा सस्ता राशन पहुंचाना है अगर वो राशन पहुंच गया तो दिल को बड़ा सकून पहुंच मिलेगा और गरीबों की दुआएं मिलेंगे उन गरीबों की दुआएं हैं जिसकी वज़े से आज हमारे दिल्ली के अंदर हम तो छोटे से लोग हमारी सरकार चल रही है तो मैं उमीद करता हूँ कि अब इस निरने के बाद की ये कोई नई ओजना नहीं है कोई इसका नाम नहीं दिया जाएगा परसों हम केडिनेट मीटिंग रख रहे हैं केडिनेट के अंदर इस पे निरने लेके केडिनेट का में प्रस्ताव हम केंदर सरकार को भीज़ देंगे मैं उमीद करता हूँ अब इसमें केंदर सरकार का पूरा सहयोग मिलेगा नमाश्रुच् sự झाल झाल